हेलो मुष्ट गैंच आज मैं सिकन्ड ये का क्लास ने कर आया हूँ वैंडिक चेप्टर में आज मैं हन्ना मेंटल टर्म्स टर्म्स यूज इन एसी वाइंडिंग एसी वाइंडिंग ये कुछ फंडा मेंटल नियम है जो इस प्रकार है फस्त है टर्म्स चालकों का एक बंद मार्ण जो दो जो फ्रुब के प्रवाव के अंत्रगत अवस्तित चालकों को जोडने से प्यार होता है उसे वाइनिल एल्मेंट कहते हैं या तो ठर्म कहा जाता है नेक्स है क्वैल्ज स्रील करम में संजोजित अनेक चालकों का समू को क्वैल कहते हैं इस रेनी क्रम में संजोजित अनेक चालकों का समू को क्वैल कहते हैं इसमें बहुत साय चालक है इसको क्वैल कहा जाता है एक्टिव साइड एक्टिव साइड क्वाइल का वह भाग जो एक्टिव साइड जीसमें एक्टिव साइड होते हैं इक्वाइल का वह भाग जो अस्टेटर्ट क्रोड के खांचे में आवस्चित रहता है उसे रहता है और जिसमें विजुत्वाहक बलद पैदा होता है उसे एक्टिव साइड करते हैं तो देखे है एक्टिव साइट, जो एक साइट एक साइट में आ एक दुस्रे स्लोट में, इसको अश्टेटर की स्लोट में इसको डाल दिया जाता है, तो यहां से यहां की दूरी को, इस जाप पहां जाती है, यहां से यहां की दूरी को एक्टिव साइट कहा जाता है, यह ज इन एक्टिव साइट, क्वायल का हुआ भाग, अस्टेटर प्रोड से बाहर होता है, उसे इन एक्टिव साइट करते हैं, अग्या से इन एक्टिव साइट, यह बाहर बचा हुआ है, बाहर की साइट जो बचाता है, ऐसे यहां की साइट, बो तीन साइट, करने कर दे हैं, इतना इतना तो इस लोट में अंदर बैच जाएगा तो लोग अग जाता है क्वाइल के सन्योजत कार्ज के लिए परियोग किये जाने वादे आराम शता अंच के सिरे को क्वाइल लीड्स कहा जाता है देखिए एक क्वाइल एक क्वाइल में यह दो लीड्स है एक पर्थम सिरा और एक दूसरी सिरा यह जो सिरा जो है इसी को एस सर्जोजक कार्ज के लिए जोड़ने के लिए काम में आता है एक क्वाईल से दूसरे क्वाईल को जोडने के काम में आता है इसको लीड कहा जाता है पोल पीच दोस्रंग ने एवं असमान पोल के बिच की दोड़ी पोल पीच कहलाता है क्या करता है दोस्रंग ने वं असमान पोल एक पोल से दूसरे पोल की बिच की दोड़ी को पोल पीच कहा जाता है पोल की बड़ावर होता है टोटल स्लोड जितने भी अस्टेटर का स्लोड जो होता है खांच जो होता है तो टूटल स्लोड से ओफ है जिभाई के नंबर ऑफ पोल वो कितने पोल में बैंटिंग करना है तो आपको ये पोल की निकल जाता है सब्सक्राइब करना हो तो फोर से इसको भाब देते हैं पोल मतब पोल फिल्ट कितना हो गया है छे थे पोल फिल्ट एक पोल फिल्ट छे हो गया पोल फिल्ट हमेशा समसंख्या में नहीं होनी चाहिए और नंबर में होना चाहिए इसके लिए हम अपने मन से एक बढ़ा जेंगे या एक घटा जेंगे अथा एक से 7 या एक से 5 हम फोल फिल्ट ले सकते हैं क्वाइल पिछ एक क्वाइल की दो एक्टिव साइड इसे एक क्वाइल की दो एक्टिव साइड जो हैं यहां से यहां की दूरी में जो आसमान ध्रुपों के यह सागब उस्से बीस की दूरी को क्वाइल पीच का जाता के बठने की जेगा को क्वायल पीज कह रहता है। जी को फीचम कह रहता है। को पीच कह रहता है। क्वायल गुरुप यदि मस्जीन वाइंडिंग में एक से धिक क्वायल को स्रिंख करम में जोर दिया जाए तो कोयल ग्रूप गटते हैं जैसे यह में दो कोयल हिए म distintos है यह में जुड़ा हुआ है । । टॉइल आपस में शिरीड में जुरा हुआ थे encade सीरीड में जोह जिए के लिए मा depri lle कि YouTube आपस मेंiki इस व्लिंट मैने से कंओ जये के और हम ऐग मा शिक के जये पाल हुआ यह धाया है प्रसम आध बॉर्टम जों हुआ है इसका है top है इसका bottom ये दुख वायर आपस में जोडने का चरीका जूआ है तो top को हम main lead समान लेंगे और ये जो है आपको top bottom जूड जाएगा ये आपको top बाहर इंकल जाएगा ये bottom करेंट जाने की आस्था पाउच एक रूँ सीधी होती है, एक यहां से सीधी होती है, ते यहां सीधी आसे है, मतलब एक शाइक के कोईल पिच के कई कीच का अब प्राइब है, इसाथ, कोईल ग्रूप यदि मसीन वाइनिंग में एक से धी क्वाय को श्रिक्रम में जोड़ दिया जाए तो क्वायल गुरूप करते हैं कुल क्वायल गुरूप बड़ावर होता है फेज की संख्या अठाफ फेज की संख्या गुले पोल की संख्या मुटर कितने फेज की है मानने कि फेज की संख्या गुले पोल की संख्या कितने पोल में बाढ़ने करना है कि फेज थी है आप पोल चार है तो चार तिया बारह और एक फेज में क्वायनों की संख्या बारह होगी क्या तिया बारह क्वायल होगी पत्ति फेज क्वायल गुरूप एक फेज में फूल क्वायल गुरूप रहे पोल की पुरूप की संख्या बुने क्वायल क्वायल की संख्या बारह कुरूप फेट रहेगा अगुह गुुना कर लेगे से Total Qu Unreal से निकल जाएगे अब ठीनी फेज हुला है कि एक फेज में कौई की संखिया नकला है तो परतिक कौई कूई कुई कूईस बंट कुः कूईस कर जागग जो अब भेज की संखिया और फेज के ऊचला है तो चार्तिया बारव चार चार आठ चार बारव में चरचर क्वाइल सक अहें तो यह वान पर्टी प्रति पोल क्वाइल ग्रूप का ब्रावबरफूल क्वाइल क्नेक्षं एक ही क्वायल ग्रुप की एक क्वायल के अंतिल से को दुसरी क्वायल के पहला सिया से जोर दिया डाता है तो क्वायल कानेक्शन कर लाता है सपोर्ट जाएं मान दिया जाएं कि यह जो क्वायल में लिट्शू है सपोर्ट जाएं मान जाएं कि एक क्वायल हो जाएगी किसी क्वायल हो जाएगी किस्ट्रा क्वायल यह पहली शिरा को दुसरी शिरा को दुसरी शिरा से मतलब आंतिम शिरा को इस क्वायल का आंतिम शिरा को दुसरी क्वायल की पहली शिरा से जोर दिया जाए तो उसे क्वायल कनेक्शन कर जाता है तो यहां हम देखे हैं कि एक साइड चो हुआ है एक्वायल हो इन साइड इन एक्वायल क्वायल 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 क् तो वाइडिंग ये कुछ फंडामेंटल से नियम जो है यह आप लोग ध्यांग देंगे किसी के नियम के नुसार वोटर बाइडिंग के आपको भी अस्टेटर्ड बाइडिंग की जाती है तो आप जा वीडियो में कहीं स्टॉप करता हूं थैंक्यू